हाँ जी दोस्तों, पिछले लेक्चर में क्या पढ़ लिया था? पोल खोल तक पढ़ लिया था, है ना? तो आज की धमाकेदार शुरुआत करते हैं, है ना? सर क्या देखने वाले हैं?
अमिताभ बच्चन।
नहीं सर नहीं, सूर्यवंशम नहीं देखने वाले, सूर्यवंशम नहीं देखने वाले। ये आंटी जी कैसे शांत होंगी? ऐसे होंगी, है ना? हाँ, आज हम कुछ और दिखाने वाला हूँ तुम्हें, ध्यान से देखेंगे।
I see any of you leaving the hostel of late again, I will suspend you. Dismissed. Hi Vijaya. Thanks ಕಣೆ. What birthday special? ಏನಿಲ್ಲ, ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಬರ್ತ್ಡೇಗೆ ನಾವು ಸ್ಪೈಸಿ ಚಿಕನ್ ತಿಂತಿದ್ವಲ್ಲ, ಹ್ಮ್, ಒಂದೇ ಬೈಟು ಕಣ್ ತುಂಬ ನೀರು.
कहाँ पहुँच गए अंकल जी? मैकडोनल्ड्स पहुँच गए। तो आज की कहानी मैकडोनल्ड की ही है ना, जुबानी है, ध्यान से देखेंगे।
Happy birthday sir. Sir, your favourite spicy chicken. ಒಂದೇ ಬೈಟು ಕಣ್ ತುಂಬಾ ನೀರು.
All the taste you love. Available at McDonald's, Bengaluru.
ठीक है भैया, बेंगलुरु जाना पड़ेगा खाने के लिए, लेकिन बेंगलुरु तो नहीं जाएँगे सर, लेकिन अंकल जी जहाँ पहुँचे, ये बताओ बेंगलुरु के अलावा, बेंगलुरु के अलावा क्या ये मैकडी के स्टोर है ना, बेंगलुरु के अलावा क्या ये मैकडी के स्टोर तुम्हारे शहर में है? शहर में छोड़ो, तुम्हारे घर के आसपास हैं, ठीक है। अच्छा तो नोएडा में कितने होंगे? नोएडा में कितने होंगे ऐसे, है ना, ज़्यादा होंगे ही, है ना, राइट। कुछ यहाँ पे, कुछ बासठ में, कुछ इकहत्तर पे, कहीं ना कहीं तो होंगे। हाँ, तो मैकडी के स्टोर अगर इतने सारे यहाँ पर मौजूद हैं, मैकडी के स्टोर अगर इतने सारे यहाँ पर मौजूद हैं, तो हर मैकडी के स्टोर पर ये मिलेगा जो अंकल जी को पसंद है, वो चिली चिकन क्या बोल रहे हैं वो, है ना, हर मैकडी के स्टोर मिलेगा या सिर्फ बेंगलुरु ही जाना पड़ेगा खाने के लिए? हर जगह मिलेगा। अच्छा, मैकडी का जो सबसे पुराना फेमस है, है ना, जो हम बचपन से खाते आ रहे हैं, मैं कालू टिक्की, I am loving it, है कि नहीं बात? तो ये हर स्टोर में मिलता है या सिर्फ मुंबई के स्टोर में मिलेगा? अगर मुंबई में गए हो तो आप हर स्टोर में मिलेगा, नोएडा का भी मिलेगा, गाजियाबाद के भी मिलेगा, दिल्ली के भी मिलेगा, गुड़गांव के भी मिलेगा, और पूरे इंडिया में जहां जहां मैकडी के स्टोर है सब जगह सेम प्रोडक्ट मिलेंगे और सेम लोगो भी मिलेगा, और बैठने का और मेन्यू का सेम कॉन्सेप्ट में मिलेगा। क्या प्राइस अलग होगा, सेम होगा? सेम प्राइस होगा, सेम टू सेम, ठीक है। क्वालिटी सेम टू सेम होगी, अलग होगी? सेम टू सेम क्यों होगी? किसी छोटे शहर में टुच्ची क्वालिटी भी हो सकती है, है ना, राइट। और बेंगलुरु जैसे शहर, दिल्ली जैसे शहर, है ना, नोएडा जैसे शहर में भैया ज़्यादा मिलावट की चेकिंग होती है तो वहाँ ध्यान रखा जाता है। क्या क्वालिटी सेम होगी नहीं होगी? बताओ सर, सेम होगी। पता क्यों सेम होगी? क्योंकि मैकडी चाहे छोटे शहर में खुले, है ना, चाहे बड़े शहर में खुले, मैकडी की जो सप्लाई चेन है, जैसे मैकडी का बर्गर, तो मैकडी का बर्गर सेंट्रलाइज जगह से जाता है। कहां से जाता है? सेंट्रलाइज मतलब एक ही फैक्ट्री में बनता है, एक ही हेड ऑफिस में स्टोर होता है, एक ही गोडाउन में स्टोर होता है और वो पूरे एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो मतलब ये थोड़े कि भैया मान लो क्या कहते हैं मैकडी का बर्गर थोड़े बैकवर्ड पिछले पिछड़े शहर में है, है ना, समझ में आई ना बात, राइट। मान लो भैया नोएडा हो गया, गाजियाबाद हो गया, मेरठ हो गया, और आगे हापुड़ हो गया, बरेली हो गया, है ना, तो भैया झुमका गिरा ले बरेली के बाजार में, वहां मैकडी खुल गया। तो भैया मैकडी में वहां पे क्या कहते हैं लोकल बर्गर देंगे, फिर वो टिक्की भी लोकल बगल वाले ठेले से लगा के दे देंगे। तो मैकडी का स्टैंडर्ड होगा ना कोई कि भैया टिक्की ऐसी बनती है, बर्गर ऐसी बनता है। तो तुम ये कैसे कहते हो कि नोएडा के स्टोर में तो बहुत बढ़िया बर्गर देंगे जो मैकडी खुद मैन्युफैक्चर करता है, है ना, या मैकडी अपने स्टोर करता है, राइट। और बरेली क्योंकि दूर है तो हम उसे बेकार बर्गर देंगे, ऐसा थोड़ी हो जाएगा भैया, तो मैकडी की बेइज्जती नहीं हो जाएगी, है कि नहीं बात? वायरल हो जाएगा मैकडी के भैया इस तरह की खराब चीजें बेच रहे हैं, वही मैकडी जैसी इंटरनेशनल चेन। तो भैया मैकडी का प्रोडक्ट स्टैंडर्डाइजेशन होता है। स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब होता है पूरी दुनिया में, इंडिया में नहीं पूरी दुनिया में सेम टेस्ट सेम मसाले। अगर भैया मैकडी का बर्गर, मैक आलू टिक्की अगर बिक रहा है भैया, है ना, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, इंग्लैंड में, और उसकी टिक्की जो है, टिक्की को सेका जा, उसमें तला जाता है, तो हमारी मम्मी की तरह पकौड़े की तरह तलती है, मम्मी ये वाली ज्यादा सेक दी तुमने, ये वाली कच्ची सेक दी, है कि नहीं बात? ऐसा होता है क्या? नहीं, वो इलेक्ट्रॉनिक क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में सेकी जाती है टिक्की, जैसे हम लोग ब्रेड वाला होता है ना, है ना, टोस्टर, बिल्कुल वैसे इलेक्ट्रॉनिक। तो उसमें टेम्परेचर सेट होता है, बॉइलिंग पॉइंट भी सेट होता है, और ऑयल भी पहले से ही पता होता है कि हमें कौन सी क्वालिटी का चाहिए। अगर टेम्परेचर में सेट कर दिया कि भैया उसको गर्म करना है मान लो 80 डिग्री पर, कितने पर? 80 डिग्री पर, और 80 डिग्री पे गर्म करते टाइम पे हमें उसे साढ़े तीन मिनट सेकना है, तो पूरे इंडिया में साढ़े तीन मिनट ही सेकेगा, क्योंकि मैं साढ़े तीन बजे के बाद ऑटोमेटिकली वो है ना बंद हो जाएगा और आपको उसी टिक्की को लगाना पड़ेगा, उनका स्टैंडर्ड है। अब ये काम खाली नोएडा दिल्ली नहीं, पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में ऐसे ही चलेगा अगर वो मैक आलू टिक्की की टिक्की सेक रहे हैं तो। इसे बोलते हैं स्टैंडर्डाइजेशन। बात समझ में आई? क्या मतलब है स्टैंडर्डाइजेशन का? There is a, there is a separate benchmark of every product. नमक जो है ना, नमक, तुम मैकडी का बर्गर खाते हो दस साल से, तो उसमें नमक भी उतना ही आज और मसाले भी वही है और टेस्ट भी वही है, तब भी खा रहे हैं हम। इससे बड़े हमारी मम्मी अलग अलग टेस्ट तो देती है, थोड़ा जला हुआ, थोड़ी कम मिर्ची का, थोड़ी ज्यादा मिर्ची का, है कि नहीं बात। टिक्की में कभी नमक तेज कभी नमक कम, पर मैकडी में same taste, same burger, same लंबाई चौड़ाई गोलाई बर्गर की, सेम टिक्की का रंग, सेम टिक्की की सिकाई, सेम टिक्की के ingredients. Reason being,
Electronic device.
Reason being standardisation, है ना। हर जगह स्टैंडर्डाइजेशन है कि टिक्की अगर इलेक्ट्रॉनिकली सिकेगी तो इलेक्ट्रॉनिकली ही सिकेगी, उसे कढ़ाई में नहीं तलेंगे। बात समझ में आ गई। मसाले जो फिक्स हैं, इतने इतने ग्राम तो उतने ही डलेंगे, ज्यादा नहीं डल सकते, ठीक है। स्टैंडर्डाइजेशन, और ये स्टैंडर्डाइजेशन और ये प्रॉपर जो बनाने का तरीका है, देखो है ना, मैकडी एम ऐसे ही लिखना, मैकडोनल्ड इसी फॉन्ट में लिखना, है ना, राइट, इसी तरीके से बनाना। बात समझ में आ रही है। चेयर कुर्सी का कलर, मेन्यू, मेन्यू का प्राइस, ये सारी चीजें दुनिया में एक ही चीज करती है, और उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम प्यार से बोलते हैं भैया, क्या बोलते हैं, ये तो पिछली क्लास में पढ़ा था, है ना, याद आ गई बात, उसे हम प्यार से बोलते हैं, जल्दी बोलो, हाँ, फिक्स्ड शॉप के अंदर चेन स्टोरेज, चेन स्टोरेज। तो अब तुम समझ चुके हो चेन स्टोरेज, इसलिए भैया, इसलिए मुन्ना मुन्नी पुष्पा पुष्पी, मैंने तुम्हें क्या एग्जाम्पल दे रखा है सर, एग्जाम्पल भी तुम्हें क्या लिखवा रखा है, मैकडी का तुम्हें दिखाया और मैकडी का ही दिया है, ताकि जिंदगी में कभी कंफ्यूजन ना हो, है ना। जल्दी से पढ़ना जरा एक बार, इतने मैं रंग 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 सेट कर लूं जरा जीवन के तुम्हारे, पढ़ो जल्दी। अरे मुझे क्यों देख रहे हो भैया, क्या लिखा है, चेन स्टोरेज। चेन चेन खेलते थे बच्चों ने, चेन चेन, बिल्कुल वैसी एक प्रोडक्ट की चेन्स होती है, है ना, जो रिटेल शॉप की तरह ही काम करती हैं, यानी कि वहां से आप डायरेक्ट सामान खरीदते हो, मैन्युफैक्चर नहीं है, वहीं बना के वहीं आपको खिला देंगे, जैसे बाटा, ठीक है, McD, Domino's, owned and operate by the small organisation, right, establish in ऐसी जगह पे एस्टेब्लिश होती है जहां पे ज्यादातर लोग पहुंच सके, ऐसे नहीं कि जंगल में बना देंगे, है कि नहीं बात, राइट, ऐसी जगह पे होगा जहां पे लोग पहुंच सके, ठीक है, राइट, बाटा, और ये मैंने जो तुम्हें दिखाया मैकडोनल्ड, ठीक है। अब सर इसके फीचर क्या है, अब सर इसके फीचर्स क्या है, चेन स्टोर के फीचर्स क्या है, चेन स्टोर के फीचर्स क्या है सर, बता सकते हो चेन स्टोर क्या फीचर है सर? सबसे पहला फीचर, बस जो हाईलाइट कर रहा हूं उन्हें उसे उसे याद करना है एग्जाम के लिए। कहां पे लोकेट होगा खुद सोच के बताओ। मैकडी का एग्जाम्पल ध्यान रखो, मैकडी कहां लोकेट होगा, जंगल में, है ना, नहीं जंगल में नहीं होगा, किसी अपने शहर के किनारे पे नहीं होगा जहां लोग पहुंच ना सकें, जहां लोग दस बजे के बाद डरे जाते हुए, मैं भैया क्या हो रहा है, यहां बना दे अगर अपनी कोचिंग के आगे, तो दस बजे के बाद लोग आएंगे नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या है, खाली इलाका, अंधेरा ज्यादा है, है कि नहीं बात, राइट। हालांकि पुलिस खड़ी रहती है पर फिर भी लोग कमाना पसंद करेंगे। लेकिन बासठ में बना दो मैकडी को, अट्टा मार्केट में बना दो मैकडी को, है ना। तो भैया दस बजे क्या बारह एक बजे भी खोलोगे तो भी लोग पहुँच जाएँगे, क्योंकि वो चलती फिरती क्या है, रोड है, चलता फिरता बाजार है, वहाँ कोई इतना रिस्क नहीं है, लाइटें वगैरह है ना, सिक्योरिटी वगैरह, पुलिस वगैरह वहाँ पे ज्यादा एक्टिवेट है, है कि नहीं बात, राइट। और वो एक रनिंग हब है बिजनेस का, जहाँ पे रात को भी रेस्टोरेंट्स खुले रहते हैं। तो इसलिए पॉपुलर है ना लोकेलिटीज में ही चेन खोली जाती है, अकेले खोपचे में नहीं खोली जाती, है कि नहीं बात, राइट। जो मैंने अभी बताया मैकडी का बर्गर, आलू, मसाले, क्या मैकडी का आउटलेट खुद बनाएगा? सुबह सुबह आलू खरीद लेगा मंडी से, अरे भैया दस किलो पैक कर दियो हमारे लिए, नहीं। बर्गर खुद खरीदेंगे? नहीं। कहाँ से आते हैं सर? सेंट्रलाइज। सेंट्रलाइज बोले तो मैकडी की मैन्युफैक्चरिंग और मैकडी की जो परचेजेस है, मैन्युफैक्चरिंग और परचेज जो है आलू की, है ना, और स्पेशली बर्गर की, वो हेड ऑफिस से ही जाती है। हेड ऑफिस क्या करता है? डिस्पैच करता है ईच स्टोर को। Head office dispatch to each store, यानी सेंट्रलाइज। इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं सेंट्रलाइज। सेंट्रलाइज मतलब एक जगह पर, सेंट्रलाइज बोले तो एक जगह पर ही, है ना, सारा सामान और सब रखा जाना और वहाँ से सप्लाई करना। ये सेंट्रलाइज खाने पीने का एरिया क्या है हमारे घर में? रसोई, वहीं से ड्राइंग रूम तक जाएगा, है ना, और वहीं पे तुम लेट के खा रहे हो बिना बिस्तर पे, तो मम्मी है ना प्यार मोहब्बत में तुम्हें वहीं पहुँचा देंगी, ठीक है, वहीं से छत पे भी जा सकता है, ठीक है। लेकिन वो सेंट्रलाइज एरिया है जहाँ खाना रखा होता है, इसलिए बोलते हैं सेंट्रलाइज सिस्टम, जो मैंने तुम्हें बताया, है कि नहीं बात। तीसरी बात, जो भी चेन स्टोर होगी उसका एक मैनेजर होगा, हर एक ब्रांच मैनेजर होगा जो पूरी चेन स्टोरेज को या पूरी चेन के उस आउटलेट को क्या करेगा सर, संभालेगा। सेल्स, कैश, रिक्वायरमेंट सब पूरा डेटा वो बना के देगा अपने हेड ऑफिस को कि सर नोएडा की बासठ की चेन या नोएडा के अट्टा की चेन, है ना, आउटलेट पे इतना प्रॉफिट हुआ है या इतनी सेल हुई है एक महीने के अंदर, ठीक है। और जितने भी, जितने भी आउटलेट हैं उन्हें कौन कंट्रोल करता है sir? Control by head office. Head office control करेगा जहाँ से सामान, बर्गर, ये सारी चीजें इशू की जाती हैं। और इन सब की जो प्राइस जो मैंने तुम्हें, तुमने खुद मुझे जवाब दिया, क्या मैकडी के आउटलेट के अलग-अलग जगह पे जाते प्राइस चेंज हो जाएँगे? नहीं, मैक आलू टिक्की अगर पैंतीस का मिल रहा है, चालीस का मिल रहा है, तो पूरे इंडिया में फिक्स प्राइस पे मिलेगा। और क्या मैकडी तुम्हें उधार दे देगा? भैया कल दे दियो, चालीस रुपए कल दे दियो, है ना, अरे जा कल दे दियो, है कि नहीं बात, ऐसा कह देगा मैकडी वाला? भैया कैश बेसिस होगा। कैश बेसिस मतलब ऑन द स्पॉट पेमेंट, यानी पेमेंट का बोले तो मतलब देयर इज नो क्रेडिट, कोई भी उधारी और कोई भी क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा।
पैसा दो संभाल।
हाँ, पैसा दो संभाल लो, खेल खत्म। बात समझ में आ गई सर? आसानी से लिख सकते हैं फीचर। तो जो जो मैंने हाईलाइट किया है, है ना, रंग बिरंगी चीजों से, आपको वही वही हाईलाइट करके एग्जाम में लिख के आना है, राइट। और इसी को आप हेडिंग बना सकते हैं, ये जो हाईलाइटेड वर्ड्स मैंने तुम्हें दिए।
Location centralise, branch manager जो रिस्पॉन्सिबल होगा, कंट्रोल बाय हेड ऑफिस और प्राइस इज ऑलवेज फिक्स्ड। ठीक है, अब मुझे बताओ इसके फायदे क्या होंगे, मैकडी या बाटा के फायदे क्या होंगे। चलो बाटा की तरफ सोचो तो बाटा, बाटा से सामान लेने के फायदे क्या होंगे हमें अगर हम चेन स्टोर से सामान लेते हैं। हाँ मुन्ना मुन्नी सर, पहला फायदा क्या होगा सर चेन स्टोरेज का? सबसे पहला फायदा चेन स्टोरेज का जो चेन स्टोरेज वाले को मिलता है, there is no bad debt. बताओ बैड डेट क्यों नहीं होंगे सर?
क्रेडिट पे देंगे।
हाँ, because they do not sold the goods on credit. वो क्रेडिट पे नहीं देते हैं, वो कहते हैं भैया कैश दे दो, ई पेमेंट कर दो, पेटीएम कर दो, गूगल पे कर दो, इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट कर दो, लेकिन उधार नहीं देने का कि भैया तुम जूते लिया है या मैकडी से बर्गर लिया और कह रहे हो कल पेमेंट दे दूंगा। तो सबसे बड़ा फायदा चेन स्टोरेज को कि उनके कभी बैड डेट नहीं होगी क्योंकि उनकी पेमेंट बेसिस है, है कि नहीं बात, राइट। दूसरा फायदा क्या होगा चेन स्टोरेज खोलने का, बिजनेसमैन का मिडलमैन एलिमिनेट हो गया। मेरी कंपनी, मेरा प्रोडक्ट, मेरी मैन्युफैक्चरिंग और मेरी चेन, मैकडी कंपनी, मैकडी का ही सीक्रेट है ना। अब मैकडी का बैक आलू टिक्की बर्गर बर्गर किंग जैसा नहीं होगा, समझ ना बात, बात समझ ना। तो दोनों का बर्गर खा लो आप चालीस चालीस रुपए वाला, जो बेसिक बर्गर जो होता है, मैकडी उसे मैक आलू टिक्की बोलता है और बर्गर, बर्गर किंग उसे क्लासिक बर्गर बोल देता है, है ना, ऐसे कुछ बोलते हैं ना। तो दोनों का प्राइस सेम हो सकता है, दोनों के इंग्रेडिएंट भी सेम होंगे, है ना, कि भैया एक मेयोनीज डाल देंगे लाल वाली, टिक्की लगा देंगे, एक प्याज और एक टमाटर लगा देंगे और ऊपर नीचे बर्गर चिपका दिया, ये लो भैया खा लो, और सॉस दे दी। मैकडी भी यही कर रहा है, है ना। लेकिन दोनों की टिक्की का जो टेस्ट होगा वो क्या होगा, अलग होगा, क्योंकि दोनों अपने बनाने का सीक्रेट एक दूसरे को नहीं देते। तो सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि जब सीक्रेट मेरे पास है तो मैं अपनी चेन में ही सामान बेचूंगा, तो मुझे मिडिल मैन, मिडिल मैन बोले तो मैन्युफैक्चरर या होलसेलर या है ना कोई और रिटेलर की जरूरत नहीं है जो मेरा सामान बिकवाए, यानी मुझे कोई एजेंट की जरूरत नहीं है या मुझे कोई सेल्समैन की जरूरत नहीं है जो मेरा सामान बिकवाए। There is no middle man. Directly मैं गुड्स को किसको बेचता हूं सर, नो बैड डेट। दूसरा सर एलिमिनेट मिडिल मैन, क्योंकि डायरेक्टली मैं वो ग्राहक को बेचूंगा, कमीशन नहीं देना पड़ेगा, कमीशन बचेगा।
कमीशन देना।
तीसरा, तीसरा, तीसरी इंपॉर्टेंट खास बात क्या है सर, जो मैंने तुम्हें अभी ऊपर बताया, सेंट्रल, सेंट्रलाइज मैन्युफैक्चरिंग, यानी कि मैकडी की मैन्युफैक्चरिंग एक जगह होगी फैक्ट्री में, उनके बर्गर की या उनकी आलू की परचेज की। प्रोक्योरमेंट का मतलब होता है परचेज, तो मैकडी के बर्गर की परचेजिंग और मैकडी के बर्गर की मैन्युफैक्चरिंग एक जगह पे होगी, ये फैक्ट्री में ही होगी। उस फैक्ट्री में मान लो वो factory for example greater Noida में है, ठीक है, तो ग्रेटर नोएडा से ही पूरे एनसीआर में सप्लाई करेंगे वो, है कि नहीं बात, राइट, कि ताकि सब जगह सिमिलर प्रोडक्ट पहुंच सके, सेम लॉट का सेम क्वालिटी का पहुंच सके, राइट। और एडवर्टाइजमेंट भी कैसे होगा सर उनका, एडवर्टाइजमेंट भी क्या होगा सर, एड्स ऑल्सो सेंट्रलाइज, Ads also centralise by head office, यानी कि जो ऐड करने का तरीका है ना वो भी क्या होगा सर, सेंट्रलाइज होगा, जो सभी आउटलेट के लिए होगा वो ऐड। जैसे भैया पहले जमाने में जो ऐड आता था मैकडी का, है ना, राइट, तो उसमें बोलते थे भैया मैकडी का ऐड कि भैया बीस रुपए मिलता क्या है, है ना, तो कहता है भैया बीस रुपए में क्या मिलता है, बीस रुपए मिलता है मैक आलू टिक्की, I am loving it, जैसे ये वाला।
हम दोनों बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है क्या? नो।
और क्या पढ़ाई की जरूरत थोड़ी है, सीधे बन जाओ,
मेरी गर्लफ्रेंड बहुत डिमांडिंग होती है, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, जमता नहीं।
जमता नहीं है उसको।
पर मुझे तो सिर्फ मैक आलू टिक्की चाहिए। ऐसा क्या? तो फिर ठीक है।
शुक्र है मैक आलू टिक्की है, सिर्फ पच्चीस।
कितने का? <laughs> मैक आलू टिक्की सिर्फ पच्चीस का है। अब मैक आलू टिक्की अगर पच्चीस रुपये मिल रहा है तुम्हें, है ना, कितने रुपये मिल रहा है भैया? हाँ, अब खुद सोच के बताओ, ये पच्चीस रुपए का जो मैक आलू टिक्की बर्गर मुझे मिल रहा है, ये ऐड जो किया है, ये ऐड पर्टिकुलर आउटलेट के लिए क्या? नहीं ना, राइट। बेंगलुरु वाला चलो बेंगलुरु के लिए आपको बता दिया, लेकिन वो, लेकिन वो बेंगलुरु के किसी एक जगह का नहीं है, वो पूरे बेंगलोर का है, ठीक है ना, क्योंकि वहां पे वो थोड़ी लैंग्वेज उन्होंने वो वाली कर दी, साउथ, साउथ वाली, है ना। लेकिन ये वाला जो ऐड है, ये वाला ऐड किसमें होगा सर, है ना, पूरे नॉर्थ में चल जाएगा। यानी कि सेंट्रलाइज ऐड होता है, सेंट्रलाइज ऐड होता है कि एक ऐड चलाओ कि जहां जहां लोग हिंदी समझ रहे हैं वहां वहां, है ना, सब इसको देख सकते हैं। इसे बोलते हैं सेंट्रलाइज ऐड और centralise manufacturing. H O head office कहेगा एक ऐड बनाओ, वही नोएडा में काम आएगा, वही गाजियाबाद में काम आएगा, वही मेरठ में काम आ जाएगा, वो गुड़गांव में, वही फरीदाबाद में, वो पूरी दिल्ली में भी काम आएगा, है ना, राइट। जहां जहां मैकडी का आउटलेट है, पूरे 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 यूपी, पूरे, ठीक है ना, एमपी, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जहां जहां लोग हिंदी समझ रहे हैं वहां सब जगह ये ऐड काम आएगा, जहां लोग हिंदी समझ रहे हैं। तो एक ऐड बनाते हैं सबके लिए, उसे बोलते हैं centralise ad system and centralise manufacturing system. एक जगह सब कुछ कंट्रोल करना, तो अलग-अलग आउटलेट को अलग-अलग ऐड करने की जरूरत नहीं है। पैसा क्या होता है, कॉस्ट सेव होती है, है कि नहीं बात। बस आपको ये पता है, आपको बस गूगल पे सर्च करना है McD outlet in my city, बस अगर तुमने ऐड देखा पहली बार, बच्चे का मन कर रहा है क्या खाने का, बर्गर खाने का, तो वो लोकेशन सर्च करेगा और पहुंच जाएगा। पर्टिकुलर एक आउटलेट का ऐड नहीं होता। टोटल रिस्क कम होगा ज्यादा होगा बताओ?
सर रिस्क हमेशा कम होगा, पता है क्यों? अगर मान लो एक ब्रांच नहीं चली, मान लो बासठ वाली नहीं चल रही, तो क्या करेंगे? बासठ वाले का लॉस कवर हो सकता है प्रॉफिट इन अदर शॉप। मान लो 62 में, 62 में लॉस आ रहा है और अट्टा सेक्टर 18 है ना, अट्टा सेक्टर 18 में प्रॉफिट आ रहा है। आपको लगता है बासठ में, आपने देखा लॉस इसलिए आ रहा है क्योंकि बासठ में सारी कंपनीज हैं, सब कंपनी 6 बजे बंद हो जाती है तो सारे लोग अपने घर चले जाते हैं, मैकडी में इतनी सेल नहीं हो रही। अट्टा क्या है, 6 बजे के बाद जाने वाला समय है, यानी रेस्टोरेंट्स है वहां, तो वहां पे ज्यादा सेल हो जाती है। <coughs> तो आप वहां का लॉस वहां से कवर कर सकते हैं। आप कहते हैं कोई बात नहीं, हम मानेंगे कि हमें 6 बजे तक ही वहां मैकडी चलाना है, बाकी हम यहां से उसका लॉस कवर कर लेंगे। यानी एक, क्योंकि सेंट्रलाइज चीज है ना, ब्रांच तो मैकडी की है ना, तो मैकडी कभी इस बात पे सुखी और दुखी नहीं होगी कि भैया यार अट्टा में तो बताओ प्रॉफिट आ रहा है, बासठ में बताओ लॉस आ रहा है, बासठ वालों को डांट रहे हैं। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, उनको पता है कि लोकेशन ऐसी जहां पे इस समय पे सामान नहीं बिकेगा, राइट, तो वहां का लॉस वहां से कवर कर सकते हैं, उसको हेल्प कर सकते हैं, ठीक है, राइट। अगर, अगर फिर भी कुछ समय चलाने के बाद, कुछ समय चलाने के बाद गुड्स डिमांड में नहीं आ रहे, गुड्स डिमांड में नहीं आ रहे, तो आप उन वहां पे जो एक्स्ट्रा स्टॉक है, वहां पे जो एक्स्ट्रा स्टॉक है ट्रांसफर कर सकते हैं दूसरी लोकेलिटी में जहां पे आपकी डिमांड ज्यादा है। तो इसका मतलब आपका डेड स्टॉक बच जाएगा, यानी आपका स्टॉक बच जाएगा, है ना, राइट। भैया अट्टा में आ रहा है 500 बर्गर की डिमांड, बासठ में आ रही है 200 बर्गर की डिमांड, और आपने दोनों जगह क्या कर रखा है, 300 300 500 500 बर्गर पहुंचा रखे, तो वहां के बर्गर वहां पहुंचा दो, है कि नहीं बात, राइट। तो आपको पता रहेगा कि वहां पे डिमांड ज्यादा है, वहां पे डिमांड कम है, क्योंकि हेड ऑफिस सबको क्या करेगा, सबकी PNL balance sheet sale check करेगा। तो जहां पे डिमांड ज्यादा है वहां पे ज्यादा स्टॉक पहुंचाएंगे, जहां पे डिमांड कम है वहां पे कम स्टॉक पहुंचाएंगे। ये फायदा होता है चेन में कि हमें पता रहता है हर आउटलेट पे कितना माल बिक रहा है। और अगर आपको लग रहा है इससे भी बुरी सिचुएशन आ गई, इससे भी बुरी सिचुएशन आ गई, क्या सिचुएशन आ गई सर, वो एरिया में खोल के गलती होगी, है ना, क्या हुआ सर, प्रॉफिट नहीं आ रहा, या वो एरिया ज्यादा चोर को उचक्को उचक्को का निकला, है ना, भाई टाइप के लोग वहां ज्यादा रह रहे हैं, ले जाते हैं, लड़ जाते हैं और पैसा नहीं दे के जाते, तो वहां पे कुछ क्रिमिनल एक्टिविटी ज्यादा हो रही है, पुलिस वाले भी कह रहे हैं यार आपने गलत जगह पे तो दुकान खोल ली यार, बताओ यहाँ पे कोई खोलता है, यहाँ पे पैसे वैसे लोग देते नहीं भैया ज्यादा, है कि नहीं बात, ठीक है। या वहां पे कोई, है ना, और कोई, कोई इलीगल एक्टिविटी होगी जिसकी वजह से हमें पता लगा यार रॉन्ग एस्टिमेशन लगाया हमने अपनी चेन का एक आउटलेट यहां खोलने के लिए, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, आप उसको शिफ्ट कर सकते हो दूसरी लोकेलिटी में without affecting the profitability of the organisation as a whole. तो इससे आपको बहुत बड़ा नुकसान नहीं होगा, आपको सिर्फ एक चीज का नुकसान होगा कि नई लोकेलिटी में आपको नया क्या करना पड़ेगा, जगह लेनी पड़ेगी, लेकिन आपको वही स्टॉक, वही चेयर, वही कुर्सी, वही मेन्यू, वही डिस्प्ले मेन्यू, वही इंप्लॉय वहां पे जाके काम कर सकते हैं। तो बहुत बड़ा लॉस नहीं होगा ऑर्गेनाइजेशन को, एक छोटे से लॉस में, सिर्फ किस चीज के लॉस में, जब, यानी कि जगह के लॉस में, कि वहां पे नया बनाना पड़ेगा, है ना, राइट। उसके अलावा बाकी कोई नुकसान नहीं होगा, आपका स्टॉक पूरा क्या कहते हैं स्टाफ और आपकी चेयर, कुर्सी, फर्नीचर एज इट इज वहां पे आप क्या कर सकते हैं, लोकेट कर सकते हैं, वहां से निकाल के वहां इंस्टॉल करा सकते हैं। बात समझ में आ गई? तो ये फायदे होते हैं चेन स्टोर खोलने के। किनको सर? जो लोग चेन स्टोर में काम करते हैं। तो बताओ कितने फायदे हुए सर? छह। एक फायदा और लिख लो, चेन स्टोर खोल के आप अपने ग्राहक को एक संतुष्टि दे सकते हैं कि हम आपको हमेशा क्या देंगे, जो मैंने तुम्हें बताया, स्टैंडर्ड या standardise, standardise product. Standardise product बोले तो आप अपने ग्राहक को एश्योरिटी देंगे क्या की, किस बात की, कि goods in our chain, goods in our chain is standardised, standard quality. आप किसी भी आउटलेट से लोगे आपको क्वालिटी सेम मिलेगी, आपको बेईमानी नहीं मिलेगी। Buyer has assured, buyer has assured of quality of product at any outlet. किसी भी आउटलेट में चला जाए उसको इस, इस बात की शंका नहीं होनी चाहिए कि इस आउटलेट पे बेकार माल देंगे, उस आउटलेट पे कम या ज़्यादा अच्छा दे देंगे, नहीं, हर जगह आपको सेम क्वालिटी का प्रोडक्ट मिलेगा। किसी भी मैकडी के आउटलेट पे चले जाओ, मैक आलू टिक्की बर्गर का स्वाद आपको सेम मिलेगा। बात समझ में आ गई? तो ये सात तरह के बेनिफिट हैं सर, किसके सर बोलो? चेन के, है ना। तो इसलिए हमेशा चेन में, चेन स्टोर में काम करते हैं जो लोग, उनको बहुत फायदा होता है, क्योंकि हमेशा चेन स्टोर क्या होती है सर? स्मार्ट होती है sir. Smart chain stores, chain stores हमेशा स्मार्ट होते हैं, समझ गए? तो ये हमें एडवांटेज में लिखना है कि चेन स्टोर हमारे हमेशा स्मार्ट होते हैं, चेन स्टोर हमारे हमेशा स्मार्ट होते हैं। बताओ इससे क्या बनेगा सर? एस से बनेगा point number seven, standardise product. M से क्या बनेगा sir? Point number two, there is no middleman, middleman eliminate. A से क्या बनेगा sir? Centralise ads and centralise manufacturing, point number three, है ना, एड्स और मैन्युफैक्चरिंग सेंट्रलाइज। आर से क्या बनेगा सर? आर से बनेगा रिस्क। रिस्क आपका हमेशा कम होता है, है ना, क्योंकि आप एक जगह का लॉस दूसरे जगह के प्रॉफिट से एडजस्ट कर पाते हैं। टी से क्या बनेगा सर? ट्रांसफर। अगर एक जगह पर सामान नहीं बिक रहा तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका वहां पर स्टॉक पड़ा पड़ा बेकार हो जाएगा, आप दूसरी जगह पे शिफ्ट कर दो जहां पे डिमांड ज्यादा है, यानी कि ट्रांसफर बोले तो point number five. Chain, chain, chain से क्या बनेगा सर? सी से बनेगा cash, there is no credit, और सी से ही बनता है नो क्रेडिट, कोई क्रेडिट सिस्टम नहीं होता, कैश में ही चलता है, इसलिए बैड डेट की संभावनाएं नेग्लिजिबल होती हैं। और स्टोर के एस से बनेगा शिफ्ट, आप शिफ्ट कर सकते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स, अगर आपका एक छोटा सा कभी कभार गलती में सौ में से एक डिसीजन गलत हो गया, आपने गलत लोकेलिटी में ठीक है, स्टोर खोल लिया और वहां पे लॉस आ रहा है तो आप उसको शिफ्ट कर सकते हैं बहुत छोटे मिनिमम लॉस में। और एक और बात, चेन स्टोर वर्ड क्यों डाला देखो, है ना, इससे बढ़िया कोड तुम्हें क्या मिलेगा, क्योंकि चेन स्टोर का ही क्या है, चेन स्टोर का ही कोड है, चेन स्टोर का ही कोड है, चेन स्टोर का कोड है। तो इसलिए स्मार्ट चेन स्टोर याद रखेंगे तो ये बात याद रहेगी, चेन स्टोर का ही क्या है सर, कोड है सर। नोट करो जल्दी झटपट, है ना, राइट। अब सर कुछ फायदे हैं तो, हाँ कुछ फायदे हैं तो कुछ नुकसान भी होंगे, है ना सर। तो क्या नुकसान है सर, गजब के नुकसान है सर। पहला, chain store sell the product in their organisation only and there is always a limited choice. बहुत ज्यादा लिमिटेड चॉइस है, बहुत ज्यादा। तो लिमिटेड के ऊपर लिख लो बहुत, बहुत लिमिटेड चॉइस मिलेगी आपको, है कि नहीं बात, राइट। तो बर्गर भी है तो दो चार तरह के बर्गर मिलेंगे, ठीक है ना, राइट। ये भी नहीं कि तुम कहते हो भैया मुझे पंद्रह तरह के बर्गर दिखा, तो भैया मैकडी वाले कहेंगे भैया यही लगे हैं तीन चार जो भी हैं, है ना, महाराजा बर्गर, मैकालो टिक्की बर्गर और वेजी बर्गर, उसमें सब्जी भर देंगे ना। लिमिटेड चॉइस है, मतलब आपको, ठीक है, बीस पच्चीस तरह की वैरायटी नहीं मिलेंगी रेस्टोरेंट की तरह कि वहां पे आपको दाल की भी दाल मखनी ले, येलो दाल ले, ब्लैक दाल ले, ये ले वो ले, है ना, पनीर की भी पांच वैरायटी हो गई, और भैया ले चाप खाओगे तो उसकी वैरायटी हो गई है, समझ रहे हो ना, ठीक है ना। रोटी की भी पांच वैरायटी हो गई, मिस्सी रोटी, ये वाली रोटी, है ना, नान, तंदूर, सटक लो, पानी आ गया ना, सटक लो सटक लो सर, है ना सर, शाम के टाइम ऐसी बात मत किया करो, है ना। तो भैया वहां पे लिमिटेड वैरायटी होती है, समझ में आ गई बात। बाटा के स्टोर पे जाओगे तो जूतों की भी लिमिट, लिमिटेड क्या मिलेंगी सर, वेराइटीज मिलेंगी, है कि नहीं बात। तुम उनको बाटा के स्पोर्ट्स शूज को प्यूमा के स्पोर्ट्स शूज से, रीबॉक के, नाइकी के स्पोर्ट्स शूज से वो नहीं कर सकते कि सर उनके यहाँ तो यार दस तरह की वैरायटी, तुमने पांच तरह ही रख रखे हैं, मजा नहीं आ रहा। नहीं नहीं भैया, हर स्टोर की अपनी क्या है, लिमिटेड लिमिट होती है, मैन्युफैक्चरिंग की भी और डिजाइन की भी, तो बहुत लिमिटेड चॉइस मिलेगी आपको, है ना। एक तो ये है, ठीक है, ग्राहक पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा सर, जो, जो स्टोर पे बैठा है, यानी जो आउटलेट पे बैठा है, वो अपना दिमाग नहीं चला सकता, उसे वो इंस्ट्रक्शंस या कह दो उसे वो अपनी कंपनी की पॉलिसी को फॉलो ही करना पड़ेगा, ओबे करना पड़ेगा, जो हेड ऑफिस ने बोल दिया, है कि नहीं बात। हेड ऑफिस ने अगर बोल दिया कि भैया दस बजे बंद स्टोर, तो दस बजे बंद, चाहे भीड़ लग रही हो, लाइन लग रही हो, तुम मैनेजर नहीं बोल सकता खोल ले यार, खोल ले, इतने सारे ग्राहक खड़े हैं, बिक जाएगा माल, है कि नहीं बात। ऐसा नहीं हो सकता। हम अपनी पर्सनल दुकान पे तो कर सकते हैं ऐसा, लेकिन भैया चेन स्टोर में ऐसा नहीं होता, वो तो सेंट्रलाइज चलता है मामला, ठीक है। कई बार तुमने देखा भी होगा कि भैया बिग बाजार की वो है चेन, ठीक है, दस बजे बंद हो जाएगा तो वो अनाउंसमेंट करते रहते हैं, कृपया जल्दी अपना सामान काउंटर पे ले आए, दस बजे बिलिंग काउंटर बंद हो जाएंगे, है कि नहीं बात। गए नहीं गए हो कभी? तो उसका कारण ये है कि भैया सेंट्रलाइज मामला है सारा, एक जगह से चलेगा मामला, उसमें अपनी तरफ से आप दिमाग नहीं लगा सकते। कोई बिल्कुल बेचारा गरीब आ रहा है, है ना, राइट, तो उसे क्या करना पड़ेगा सर, उतने में बेचना पड़ेगा जितना तुम्हें और अंबानी को बेचा जा रहा है, है कि नहीं बात? अब मैकडी में बेचारा एक स्वीपर है, पोछा लगा रहा है, वो कह रहा पता है लोग पागल क्यों रहे, मैं कल टिक्की बर्गर बर्गर खा के आज मैं भी बर्गर खा के देखूँगा क्या है इसमें, तो फ्री मिल जाएगा? नहीं, क्योंकि बर्गर का तो स्टॉक में पता सौ बर्गर आए आज, है कि नहीं बात? तो अगर वो कह रहे हैं सौ बर्गर आए, सौ के सौ बिके हैं, निन्यानवे बिके, तो एक कहाँ गया? या तो तुम बताओ एक खराब हो गया, है ना, चूहा हो नहीं सकता क्योंकि स्टैंडर्ड चेन है तो भैया बेइज्जती हो जाएगी, ठीक है। एक चोरी हो गया, चोरी हुआ तो कैसे चोरी हुआ? या एक अगर बांट दिया तो फ्री में क्यों बांट दिया भाई तूने? तो इसका मतलब क्या है, आपको इंस्ट्रक्शन फॉलो करने पड़ते हैं, चाहे आपके, चाहे आपके आउटलेट का स्वीपर भी भूख के मारे मर रहा और कह रहा भैया मुझे एक बर्गर खिला दो भैया, मैं, मैं रोटी नहीं लाया आज, तो भी भैया उसे बेचना पड़ेगा, है कि नहीं बात? अनलेस अदरवाइज कि हेड ऑफिस इसकी इजाजत ना दे, है ना, कि तुमने हेड ऑफिस फोन किया भैया ऐसे ऐसे यार हमारा स्वीपर है, तो तुम कहते चलो ठीक है एक दिन में एक स्वीपर को अलाउड है, तो बात अलग है, वरना क्या करना पड़ेगा सर, बेचना पड़ेगा। तो आपको ओबे करना पड़ता है सारे इंस्ट्रक्शंस को।
रोज रोज हेड ऑफिस वाले हिसाब मांगते होंगे।
और क्या डेली सेल्स का हिसाब जाता तो पता कैसे लगेगा प्रॉफिट कितना हुआ, लॉस कितना हुआ, पता कैसे लगेगा? अट्टा में पाँच सौ बर्गर की जरूरत है और क्या कहते हैं बासठ में ती-, तीन सौ बर्गर की जरूरत है, ये पता कैसे लगेगा? डेली सेल्स से पता लगेगा ना अप्रोक्सीमेट, है ना। वीकेंड में तो इतनी ज्यादा हो जाती है और मंडे ट्यूसडे में थोड़ी कम रहती है, तो ये डेटा से तो पता लगेगा, है कि नहीं बात? अगला देखो क्या लिखा है, if demand of the goods multiple shop change, है ना, अगर डिमांड चेंज हुई है, राइट, तो क्या होगा, लॉसेज हो सकते हैं। किस वजह से सर? स्टॉक आपका अनसोल्ड रह गया, है कि नहीं बात? अगर डिमांड मल्टीपल शॉप वाले बना बताते हैं डेली की आज इतनी डिमांड है, इतनी डिमांड है, और आपने मैन्युफैक्चरिंग कर दी, तो कई बार क्या होता है जो अनसोल्ड स्टॉक होता है, स्पेशली मैकडी जैसी चेन का, बाटा जैसी चेन का नहीं, बाटा जैसी चेन में तो गुड्स खराब नहीं होंगे, शूज है भाई, कपड़े जूते हैं, चप्पल है, खराब थोड़ी होंगे, लेकिन भैया अनसोल्ड रह गया पेरिशेबल, पेरिशेबल गुड्स समझते हो इकोनॉमी से खिलाड़ी तुम तो, है ना, राइट, जो बहुत जल्दी खराब हो जाता है। जैसे भैया बर्गर के पीछे लिखा होता है यूज्ड बाय या use within five days, two days, three days, bread पे भी लिखा होता है। तो बर्गर अगर आपका क्या कहते हैं तीन दिन बाद बेचोगे तो थोड़ा टाइट सा हो जाएगा, है ना, ग्राहक को पता लग जाएगा, व्हाइट व्हाइट सा हो जाता है अंदर से वो, है ना, एक्सपायर हो जाएगा।
एक्सपायर हो जाए।
तो इसमें बड़ा रिस्क होता है कि अगर भैया आपने अंदाजा तो लगा दिया कि भैया वेडनेसडे को है ना कम सेल होती है, लेकिन भैया संडे को तो भयंकर सेल होती है, और संडे को भेज दिया हजार बर्गर, है ना, और उस दिन पता लगा पब्लिक नहीं पहुँची, ठीक है, किसी भी कारण लॉकडाउन हो गया या किसी भी कारण उस दिन क्या कहते हैं बारिश ज़्यादा हो गई, है ना, राइट, बर्फ पड़ गई नोएडा में, है कि नहीं बात, राइट, इस तरह कुछ खतरनाक काम हो गया, घर से नहीं निकल ले हम, तो अनसोल्ड स्टॉक को बचाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अनरीजनेबल या अनफोर्सेबल सर्कमस्टेंसेस कभी भी आ सकते हैं, है ना।
संडे बना रहे
भाई भयंकर बारिश होगी, तुम पकौड़े खा रहे हो, बर्गर कौन खा रहा जाके, फिर घर में बना रही मम्मी पकौड़े, हाँ जैसे कोविड आ गया तो जो स्टॉक पहले से बना के रखा होगा वो तो खराब होगा ना, लॉकडाउन लग गया एकदम से किसी भी दिन, है ना, नाइट कर्फ्यू लग गया तो शाम, शाम को बेच नहीं पाओगे तुम, ठीक है। इस तरह के चक्करों में कई बार लॉस हो जाता है और नॉर्मली बा-, बारिश, ठंड ज़्यादा, इन चक्कर में भी लॉस हो जाते हैं कि हमें पता नहीं होता इस दिन बारिश हो जाएगी तो ग्राहक नहीं पहुंच पाएगा, है ना। बाढ़ आ गई, तूफान आ गया, वो समुद्री इलाकों में ज़्यादा हो जाता है। मुंबई में बारिश, भयंकर बारिश होती है, मुंबई में बारिश पड़ती है तो रुकती ना है वहाँ पे, दस दस पंद्रह पंद्रह दिन तक पड़ती रहती है। हाँ, बड़ी खतरनाक है मुंबई की बारिश, है कि नहीं बात। महाराष्ट्र में एक बार शुरू फिर नहीं रुकनी वो, फिर तो तुम्हें भैया छाता छतरी जो भी है, है ना, डूब के तैर के जाना पड़ेगा ऑफिस, ठीक है। एक पॉइंट मैं लिखवाता हूँ, लिमिटेड वैरायटी, लिमिटेड चॉइस है इस, क्योंकि लिमिटेड वैरायटी है। लिमिटेड वैरायटी में क्या लिखेंगे sir, as chain store is, as chain store is specialised in one line of product, जैसे बाटा जूते चप्पल में, फुटवेयर्स में, मैकडी वगैरह खाने पीने में, एक वन लाइन ऑफ प्रोडक्ट में स्पेशलिस्ट होते हैं। Therefore chain storage do not offer large variety of product as departmental store. जैसे डिपार्टमेंटल स्टोर्स देते हैं ऐसा चेन स्टोर नहीं दे सकती आपको। डिपार्टमेंटल स्टोर तो भैया एक ही, एक टूथपेस्ट लेने जाओ तो एक टूथपेस्ट के तुम्हें प-, दस ब्रांड दिखा देंगे, साबुन के तो भैया पचास ब्रांड है। मेडिमिक्स ले लो, मेडिमिक्स, मैं तो लक्स से नहाता हूँ, है कि नहीं बात, राइट। तो भैया उसमें ही ना नाम तो पतंजलि, और साबुन में भी कई तरह के, एलोवेरा साबुन अलग, नीम वाला अलग, समझ रहे हो ना, डेटॉल के वाला अलग और डिसइंफेक्शन वाला अलग अलग तरह के साबुन आ रहे हैं, है ना। हाँ, जो दिखाया था प्याज वाला शैम्पू, है कि नहीं बात, राइट। तो ऐसा मजा नहीं दे सकते स्टोर, डिपार्टमेंटल स्टोर वाले, ठीक है। चार, एक और लिखवा देता हूँ चलो तुम्हें, जो ग्राहक को पसंद नहीं आती चेन स्टोरेज में, no credit facilities, no facilities like credit, no facility like home delivery. Chain store वाले कहते हैं ना भैया अपना सामान खुद ही लेके जाना, हम पे नहीं है ये सब चीज़ें काम धाम करने के लिए, और नाम उधार देते किसी को, ठीक है मुन्ना मुन्नी। तो ये था सर तुम्हारा चेन स्टोरेज का, है ना, कॉन्सेप्ट, चेन स्टोरेज का कॉन्सेप्ट। अगर मैं कहूँ तुम्हें कि सर याद कैसे करेंगे, तो चेन स्टोरेज को लिमिटेशन को याद करने का एक ही तरीका है जो कई बार तुम्हारे, है ना, एग्जाम में हो जाता है। मम्मी पूछा बेटा नंबर कितना है, मम्मी नंबर आए हैं नील बटा क्या? सन्नाटा। अरे तुमने यार सुना नहीं बचपन में, नील बटा सन्नाटा, है कि नहीं बात? तो नील नंबर है, सन्नाटा तुम्हारे घर वाले तुम्हारे कान के नीचे बजा के कर ही देंगे, ठीक है। तो नील बटा सन्नाटा, तो चेन स्टोरेज का जो लिमिटेशन है वो लिमिट यही है, नील बटा सन्नाटा। सर एन से क्या बनेगा रे मुन्नी मुन्नी? एन से बनेगा पॉइंट नंबर फाइव। बताओ पॉइंट नंबर फाइव क्या है? हाँ, नो फैसिलिटी। आई से क्या बनेगा? आई से बनेगा आपका पॉइंट नंबर टू, इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने पड़ते हैं। आप इमोशनल होके अपने गुड्स को गरीब को देना या किसी की सहायता करने के लिए या कस्टमर की कुछ खास रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए नहीं कर सकते। एल से क्या बनेगा रे Pushpa? Point number four, limited variety. बटा के बी से क्या बनेगा ये बताया मैंने, बहुत लिमिटेड चॉइस, बहुत लिमिटेड चॉइस, पॉइंट नंबर वन, बहुत ही लिमिटेड चॉइस होगी, बहुत ही लिमिटेड चॉइस। और सन्नाटा के एस से क्या बनेगा सर? पॉइंट नंबर थ्री, अगर आपका स्टॉक अनसोल्ड रह गया किसी भी कारण की वजह से, कि बारिश आ गई, लॉकडाउन लग गया, कर्फ्यू लग गया, चुनाव आ गया, है ना, छुट्टी हो गई, राइट, या लोग घर से बाहर नहीं निकल रहे, तो किसी भी वजह से अगर आपका स्टॉक अनसोल्ड रह गया लो डिमांड की वजह से, तो आप इकोनॉमिक्स के खिलाड़ी हैं ही, है कि नहीं बात? Lower the demand lower the sale. तो ये कॉन्सेप्ट के हिसाब से आपकी सेल नहीं होगी और आपका जो स्टॉक अनसोल्ड रहेगा खासकर पेरिशेबल नेचर का, तो हजार बर्गर अगर आपने सैटरडे संडे बोले हैं बेचने के लिए और मोदी ने बोल दिया भाई और बहनों, भाई और बहनों, सैटरडे संडे लॉकडाउन रहेगा, है ना, राइट, तो भैया वीकेंड कर्फ्यू लगेगा। तो भैया वीकेंड के जो आपके हजार बर्गर बन के तैयार थे फ्राइडे को, तो वो दो दिन बाद वो क्या होने, एक्सपायर होने, आप उसे पूरे दिल्ली एनसीआर में कहीं नहीं बेच सकते अगर पूरे देश में लॉकडाउन है तो, है ना। तो ये कभी कभार का रिस्क है, हमेशा नहीं होता, लेकिन ये कभी कभार का रिस्क है। डिमांड कम होने की वजह से, अनसोल्ड स्टॉक की वजह से क्या हो सकता है सर, लॉस हो सकता है। बोलो मुन्ना मुन्नी, जमती है बात, है ना। अब सर एक चीज और दिखाता हूं तुम्हें कि ये पुराने जमाने का कॉन्सेप्ट है जिसे आज एक नए नए जमाने के हिसाब से ढाल दिया गया है सर। सर वो क्या है सर? वो ये है, ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे। अब ये भैया आंटी जी बहुत देर से परेशान है, है ना, बहुत देर से परेशान है आंटी जी, क्या कह रही है देखना,
Chanel for only 500 and nine brown Chanel for only 500. Pink Chanel
मुझे समझ में नहीं आ रहा है ना।
समझ आ गया।
<laughs> लेकिन,
ऑनलाइन से बात नहीं।
लेकिन भैया क्या ये काम ऐसे प्रोडक्ट की सेलिंग इंडिया में चलती है नहीं चलती है?
Kulang.
चलती है, चलती है भैया, चलती है, क्यों नहीं चलती?
चाइना।
इंडिया में भी चलती है ऐसी प्रोडक्ट की सेलिंग, है ना। अब मुझे, मैंने सर्च किया तो मुझे मिला नहीं, दोबारा सर्च डाल देता हूँ।
कि अपने प्रोडक्ट को लाइव दिखाओ आप। ये देखो, ये शायद आंटी जी, हाँ ये लाइव चल रही हैं जी, है ना, इंडिया में। ये देखो, देखो लो हिंदी में बोल रही है तो।
बहुत ही प्यारा गाजरी कलर जाएगा।
अब देखो लाइव चल रहा है,
सिक्स हंड्रेड फोर्टी टू है उसका साइज, इसका साइज फोर्टी टू है, ठीक है। बहुत
एल बी एम कलेक्शंस नंबर भी दे रखा है।
अच्छा, वो ग्रीन वाले, लाइट ग्रीन वाले में फोर्टी फोर भी है, लाइट ग्रीन में फोर्टी फोर भी है जी। ये लो वाले में ये ऐसे ले लो फटाफट से, इसमें
ये लो भैया आस्था नंबर लिखा है, पसंद आया तो ऑर्डर कर दियो, ठीक है ना, अपने लिए ही मम्मी के लिए भी है ना। तो आप मुझे ये बताओ, ओहो पीछे नहीं होता क्या,
बहुत ही प्यारा गाजरी कलर जाएगा। ये दिस इज जॉर्जेट की कुर्ती। ये लो जी, एक आएगी ये ब्यूटीफुल फोर्टी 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 फोर, ठीक है।
लाइव चल रहा है तो पीछे नहीं हो रहा है ना। हाँ अब, अब ये ऐसे करके ना दिखाते रहते हैं मतलब, है ना।
ये वाली beautiful kurti, this is only for five double nine, नहीं ये फाइव फिफ्टी, ये वाली आएगी फाइव फिफ्टी में
अब मुझे समझ में नहीं आ रहा, आस्था ही बताएगी बहन, बताइए क्या क्या कैसे कैसे कपड़े होते हैं, है ना, क्या कैसे क्लोथ का वो होता है।
लड़कों के कपड़े कोई नहीं दिखा रहा बता
<laughs> ये लड़कियों को चला, लड़कों, लड़कों के भी आते हैं लेकिन बहुत कम आते हैं, <laughs> है कि नहीं बात, क्योंकि लड़कों को ऐसे देखने में मज़ा नहीं आता है ना।
ये जाएगी size forty four, size forty just rupees five six six ninety nine
तो भैया अब ये है अलग, लड़कों में वैरायटी नहीं आती यार, वही जीन्स है ना, क्या हाल चाल है, वही हड्डी वही खाल है, है ना, तो वही जीन्स और वही टी शर्ट है, ब्लैक ब्लू और क्या पहन लेगा, है ना, बस ज्यादा तो कुछ है नहीं, ठीक है।
last piece दिखा रही हूँ।
तो भैया इस तरह की सेलिंग ज़्यादातर से लड़कियों में ही चलती है, उनके कपड़ों में ही चलती है। क्या करें, दुनिया इसी पे चल रही है तो क्या करें। अब ये बताओ, इस तरह की सेलिंग को, ये तो आजकल के ज़माने में है जिससे आप लाइव, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया के ज़माने तो लाइव जा सकते हो। आज से 20 साल पहले, 10 साल पहले जब ऐसे लाइव नहीं हो सकता था, है ना, 10 साल पहले, 20 साल पहले जब ऐसे लाइव नहीं हो सकता था, है मुन्ना मुन्नी, जब ऐसे लाइव नहीं हो सकता था तो कैसे बिकेगा ये प्रोडक्ट? अच्छा हाँ बिल्कुल सही, क्या बोला, हाँ न्यूज़पेपर में, मैगजीन्स में, और क्या कहते हैं ऐसी चीज़ों पर जगह छपवा कर जहाँ लोगों तक तो रीच हो सके।
न्यूज़ न्यूज़
और आज भी कुछ न्यूज़पेपर में आ जाते हैं, है ना। दूसरी बात, दूसरी बात न्यूज़पेपर जब आप छपवाएँगे तो अपने प्रोडक्ट को भी छप-, छपवाना पड़ेगा कि भैया देखो साड़ी ये वाली इतने की, इतने की, इतने की, तो कई बार पूरा न्यूज़पेपर ही लेना पड़ता था, पूरी मैगजीन ही छपवानी पड़ती थी अपनी, और घर घर आपको डिस्ट्रीब्यूट करनी पड़ती थी। तीसरी बात, अगर लोग ऐसा कर रहे हैं तो इससे लोगों से, लोगों को फायदा क्या है बताओ। आंटी जी को क्या फायदा है बताओ, आंटी जी बेच रही है तो क्या फायदा है
सर रीच बहुत ज़्यादा है।
बताओ।
इंटरनेशनल रीच है।
नहीं नहीं मैं कह रहा हूं अगर न्यूज़पेपर के थ्रू या इनके थ्रू भी, सबसे पहला घर बैठे बैठे बेच रहे हो, क्या, क्या तुम्हें कोई फैक्ट्री की जरूरत है, क्या तुम्हें कोई ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत है? नहीं ना। क्या तुम्हें कोई टीवी में ऐड की जरूरत है, जिसमें मह-, मतलब महंगा, महंगा ऐड करना? नहीं ना। इसका मतलब कैपिटल कम चाहिए ज्यादा चाहिए?
कम चाहिए।
कम चाहिए, है ना, राइट।
चाहिए नहीं।
अच्छा ये बताओ, अगर आंटी जी ये लेके आई और सौ, सौ, सिर्फ सौ कपड़े हैं उनके पास, यानी कि बीस हो गई साड़ी, पच-, पचास हो गए सूट और ये कुछ बीस हो गए कोट, तो यार बीस दिखाने अपने आप में क्या है, बहुत बड़ी बात है। उसे दिखाने में कम से कम एक घंटा लग जाएगा, है ना। कोट को दिखाना, ये दिखाना कि भाई मेरा क्या कहते हैं ये लार्ज साइज है, एक्सेल साइज है, ये साइज है, इसका फैब्रिक ऐसा, डिस्क्राइब भी तो करोगे ना उस प्रोडक्ट को आप। अब जैसे इससे पहले आंटी ये क्या दिखा रही थी, सूट दिखा रही थी, तो बताएँगे ना कि भैया ये हैंडमेड कढ़ाई का सूट है, ये गुजराती है, ये साउथ, ये तमिलनाडु का स्पेशल है, समझ रहे हो ना बात को, ये एमपी की कढ़ाई है, ठीक है। इस तरह की चीजें दिखाएँगे नहीं दिखाएँगे? तो इस तरह की चीजों को पता क्या बोला जाता था पूरा, इस तरह की चीजों को आज तो बोला जाता है ऑनलाइन ऑर्डर। क्या बोला जाता है? Online order. एक तो मिडिल मैन का कमीशन बचेगा, आपकी डायरेक्ट रीच हो जाएगी, ग्राहक का नंबर आपको डायरेक्ट मिल जाएगा, डायरेक्ट ग्राहक आपसे जुड़ेगा, क्योंकि ऑनलाइन ऑर्डर क्योंकि अभी च-, का चलन है, है ना, इसलिए पुराने जमाने में या पुराने प्रोसेस को उसको बोलते थे मेल ऑर्डर, है ना। अब मेल ऑर्डर को क्या कर दिया उन्होंने, ऑनलाइन वर्ड दे दिया बस, लेकिन रिश्ता वही है ना, सोच नहीं, रिश्ता वही है, सोच नहीं है, ठीक है ना, राइट। अब ऑनलाइन की जगह, लेकिन हमारे एग्जाम में कोर्स में ऑनलाइन वर्ड नहीं लिखा, तो हमें मेल ऑर्डर लिखना पड़ेगा। अब देखो बिल्कुल सही बात जो मुन्ना बिल्कुल सही कह रहा था सर, एक तो कोई पर्सनल कॉन्टैक्ट नहीं होगा बायर के और सेलर के बीच में। इसका रीजन पता है क्या है? क्योंकि आप अपना सामान एडवर्टाइजमेंट न्यूज़पेपर में करते हैं, अपने सामान का एड मैगजीन में करते हैं, कैटलॉग में करते हैं, प्राइस लिस्ट में करते हैं और पोस्ट से भेजते हैं। सबसे खतरनाक बात है ना, आपको अपनी सामान की जितनी भी जानकारी है वो कैसे भेजनी है, पोस्ट से भेजनी है, है ना। और जो पोस्ट में आपने दिया है वो बिल्कुल फेयर प्राइस टर्म्स सब उसी एडवर्टाइजमेंट में आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। अगली बात, जो भी मेल ऑर्डर लेते हैं वो सामान पता है कब भेजते हैं? पोस्ट से, पोस्ट ऑफिस के भेजते हैं, लेकिन व्हेन ग्राहक मेक द फुल पेमेंट, जब ग्राहक क्या करेगा सर, फुल पेमेंट। पता लगा तुमने सामान मंगा लिया, पैसे ना भेजे, तो पहले पैसे लेते हैं और फिर क्या करते हैं सर, सामान आपको भेजते हैं। तो गुड्स में भी send through bank which is delivered them to the customer only when the make of full payment. जब आपके खाते में पैसा आ जाता है तब आप उसे भेजते हैं, है कि नहीं बात? नहीं, नहीं ज्यादातर क्योंकि जो सेलर होता है भैया वो अपनी गुडविल बचाने के लिए धोखाधड़ी नहीं करता, लेकिन बायर की गुडविल क्या है, कुछ भी नहीं, है ना। तुमने तो सामान मंगा लिया, पैसे मत दो, ठीक है, राइट। तो इतनी वो नहीं है, लेकिन सेलर की गुडविल होती है कि जो कि भाई सेलर के ऊपर ऐसे इल्जाम अगर बार बार लग रहे हैं तो इसका मतलब वो बेकार है, है ना। एक ने भी लिख दिया, एक ने भी न्यूज़ छपवा दिया, एक ने भी कंप्लेंट कर दी पुलिस में कि भैया मुझसे तो दस हज़ार रुपये ले ले, सामान नहीं भेजा, तो उसकी गुडविल मार्केट में खराब हो जाती है। तो सेलर इस बात का ध्यान रखता है, ठीक है। आजकल तो सोशल मीडिया जमाने में तो बहुत ज़्यादा, नीचे लिख दो आप कमेंट में मेरे पैसे लौटा दे पाँच दस हज़ार रुपये, है कि नहीं बात? तो दस लोग उसमें कमेंट करें क्या होगा भैया, क्या हो गया, है कि नहीं बात? अरे यार मैं क-, पिछली बार उन्होंने दिखाया था प्रोडक्ट है ना, आंटी जी ने कह दिया मैंने तो दस हज़ार रुपये भेज दिए, पैसे नहीं आया, वो नहीं आया, अभी तक सामान नहीं आया, ये नहीं आया। तो आजकल के जमाने में ज़्यादा है, तो बिजनेसमैन की गुडविल खराब हो जाएगी, सब बेकार है, है कि नहीं बात? तो बिजनेसमैन थोड़ा सा फिर भी चोरी करने से डरता है कि अगर उसे लॉन्ग टर्म में सर्वाइव करना है। ग्राहक को क्या एक बार ले लिया सामान, पैसे नहीं दिए तो उसकी इतनी इंसल्ट होनी नहीं, है ना। इसलिए मेल ऑर्डर में कहा था भैया मैं तुझे कहाँ तक ढूंढ-, ढूंढूँगा ग्राहक को, तू तो फिर भी मुझे ढूंढ सकता है, ठीक है कि भैया दस बीस पचास हजार का मामला है तो तू पहुँच जाएगा दो चार हजार रुपए ट्रेन में खर्च करके, लेकिन मैं तेरे को कहाँ ढूंढूँगा, है ना। इसलिए कहा जाता है कि पहले पेमेंट मेल ऑर्डर में, फिर सामान। इसका फायदा क्या होगा सर?
पैसे लेके भागेगा
ना ना ना, हमें बिजनेसमैन की नजरों से देखना है। सबसे बड़े पहला फायदा क्या है सर, जो तुम हम भी मैंने बताया, low low amount of capital. Capital की रिक्वायरमेंट इतनी कम चाहिए कि एक छोटे से कमरे में ही आप बस कैमरा लगा के बेच दो। और अगर ऑनलाइन नहीं है, पुराने जमाने की तरह मेल ऑर्डर है, फिर तो तुम कुछ तुम्हें बताना भी नहीं कि मेरे पास कितना सामान रखा है, है ना। घर में से बेच रहा हूँ, किसी को क्या पता लग रहा है। तो यार मुझे दुकान नहीं चाहिए, मैं घर में से भी काम कर सकता हूँ। बहुत लोग करते भी आजकल। मिडिल मैन खत्म, मिडिल मैन खत्म, मैं डायरेक्ट बेच रहा हूँ भैया ग्राहक को, there is no middle man commission, है ना। तीसरा सर, क्रेडिट नहीं दूँगा, क्रेडिट नहीं दूँगा तो बैड डेट के चांस नहीं है सर। चौथा सर, पोस्टल की सेवाओं पर निर-, निर्भर रहना पड़ेगा मुझे, है ना, राइट, क्योंकि मैं पार्सल भेजूँगा तो पोस्ट पे निर्भर रहना पड़ेगा, कोरियर वालों को, है ना, देना पड़ेगा। और अगला फीचर डोर स्टेप, आपके घर पे सामान जाएगा, आपको कहीं इधर उधर भागा दौड़ी करने की जरूरत नहीं, आपके घर पे सामान आएगा, जैसे अमेज़न से घर पे आ जाता है, है कि नहीं बात। तो ये होता है मेल ऑर्डर के एडवांटेज। क्या होते हैं भैया ये एडवांटेज होते हैं, एडवांटेज होते हैं। अब एडवांटेज का कोड क्या लिखेंगे सर? एडवांटेज कोड लिखो, जैसे मेल ऑर्डर से पहले आजकल कपड़े आते हैं, ऐसी मेल ऑर्डर पे मैं सीडी मंगाया करता था, सीडी पेन ड्राइव से पहले सीडी चलती थी, फिर डीवीडी आई, उससे पहले फ्लॉपी चलती थी, फ्लॉपी, है कि नहीं बात। फ्लॉपी होती थी एक एमबी की बस, बहुत महँगी आती थी एक एमबी की फ्लॉपी, ठीक है। तो एम से क्या बनेगा sir? Point number two, A I से कुछ नहीं बनेगा। एल से क्या बनेगा sir? Point number one, low capital. M से मिडिल मैन गायब, लो कैपिटल। पे, पी से क्या बनेगा sir? Point number four, postal service पे आपको डिपेंड होना पड़ेगा। सी से क्या बनेगा सर? पॉइंट नंबर थ्री, उधारी देने की जरूरत नहीं तो बैड डेट भी नहीं। डी से क्या बनेगा सर? डोर स्टेप, आपके डोर स्टेप घर के तक सामान पहुंचेगा, घर तक सामान पहुंचेगा, ठीक है सर। मेल, अब देखो इसमें, और ये वर्ड किस लिए यूज किया मैंने, क्योंकि कोड ही किसका है सर? मेल ऑर्डर का कोड है। बोलो मुन्ना मुन्नी समझ गए सर? अब बताओ लिमिटेशन क्या है, भैया अखबार में देख के, न्यूज़पेपर में देख के तुम सेलर को तो जानते नहीं, तो सेलर पे भरोसा कैसे करें? चोर निकला तो चोर चोर भाई भाई। तो भैया कोई पर्सनल कॉन्टैक्ट नहीं होता जिसकी वजह से फेथफुल, फेथफुल नहीं हो पाते बायर एक दूसरे के प्रति, प्रति, है ना, राइट। बायर के दिमाग में भी ये सोचा, वो सोच आती है यार ये तो एडवांस मांग रहा है सारे पैसे, कह रहा फिर भेजूँगा, ना भेजा तो, चाहे मैं पाँच सौ रुपये का सामान मंगा रहा हूँ तो भी दिमाग में क्या आएगा, अभी पाँच सौ चले गए हैं, ना भेजा तो, है कि नहीं बात। घर के पास से क्या होगा, ज़्यादा ज़्यादा पाँच सौ वाली चीज़ छः सौ में दे देगा ज़्यादा ज़्यादा, यार कम से कम पता तो है। तो बायर और सेलर एक दूसरे के ऊपर विश्वास नहीं कर पाते, reason being there is no personal contact, है ना। और बायर उसको चेक भी नहीं कर पा रहा, ठीक है। अब तुम्हें भैया medium size large size T shirt आ रही है तो जरूरी थोड़ी कि फिट आ जाए या लूज आ जाए, चेक भी नहीं कर पा रहा मैं। जूते आ रहे हैं, फिट है लूज है पता नहीं, ठीक है। दूसरा, पूरी की पूरी मेल ऑर्डर चेन डिपेंड होती है किसके ऊपर सर? एडवर्टाइजमेंट के ऊपर। फेसबुक से स्लॉट लेना, पैसे जाते हैं फेसबुक पे, ये जो स्लॉट देख रहे थे ना आंटी जो बेच रही थी, इसके पैसे देने पड़ते हैं फेसबुक को, फिर उस कम्युनिटी में आपको स्लॉट मिलता है, ऐसे नहीं है। या तो आपके खुद की इतनी रीच हो, है ना, पर फेसबुक को पता लगता है कि आप क्या कर रहे हो, कमर्शियल काम कर रहे हो, तो फेसबुक पकड़ लेता है कि that you, you are doing the commercial work on a personal social media platform, तो फिर आप फेसबुक आपसे पैसे माँगता है, है ना, बात समझ में आई। तो इस चीज के लिए एडवर्टाइजमेंट और अदर प्रमोशनल एक्टिविटी का आपका पूरा कॉस्ट इसलिए बढ़ती है। दूसरा सर, इसमें आफ्टर सेल सर्विस तो खत्म है, प्रोडक्ट खराब निकले बेकार निकले, तुमने जैकेट मंगा ली चेन खराब निकली, तुम्हें ठीक करानी पड़ेगी वो, तुम वापस थोड़ी भेजोगे उसे। अब तुमने मंगा लिया गुजरात से, अब गुजरात चेन लगाने के लिए गुजरात थोड़ी भेज दोगे, तुम कहोगे बे यार चेन लगवानी पड़ेगी अब, है कि नहीं बात, राइट। तो तुम्हें करना पड़ेगा सारा काम। तो ये बड़ी दिक्कत है सर मेल ऑर्डर से, ठीक है। दूसरा, क्योंकि एडवांस मांग रहे हैं तो कोई क्रेडिट फैसिलिटी नहीं। तीसरा, डिपेंडेंसी किस पे सर? पोस्ट ऑफिस वालों पर, है कि नहीं बात। और कई बार क्या होता है, ऑर्डर में बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है, डिलीवरी लेट आ रही है, ऑर्डर में टाइम लग रहा है, तुम किलसते रहते हो, भैया मेरा ऑर्डर नहीं आया, ये नहीं आया, वो नहीं आया। तो ये सारी दिक्कतें मेल ऑर्डर में होती हैं, मेल ऑर्डर में होती हैं, ठीक है। ये सिंपल है, याद हो जाएगी बात। एक ऐसी चीज है जो पहले बच्चों को समझ में नहीं आती थी, लेकिन अब तुम्हें बहुत अच्छे समझ में आ जाती है सर। बताओ, वेंडिंग मशीन क्या होती है?
इसमें सिक्के डाल के
सिक्के डाल के, हाँ बिल्कुल सही। क्या सिक्के डाल के क्या निकलता है? सामान निकलता है। एयरपोर्ट, और अब तो वैसे ज़्यादा चलन एयरपोर्ट पे ही होता है, लेकिन फिर भी क्या कहते हैं, अब तो हॉस्पिटल में भी, और क्या कहते हैं मेट्रोज, कई मेट्रोज में भी लग गई अब तो, मेट्रो स्टेशन पे ही, समझ गए।
हॉस्पिटल में।
वेंडिंग मशीन, ये याद आ गया, यहाँ सिक्के डालो, बटन दबाओ, यहाँ पे नंबर लिखे होते हैं, है ना। ये जो होता है ना यहाँ, ये देखो नंबर लिखा है ना, ये A D seventy two eighteen A two, है ना। तो आपको जैसे आपने इसमें पैसे डाले, मान लो यहाँ चिप्स है बीस रुपये, ये ले जाओ बीस रुपये का, तो तुम्हें बीस का नोट डालना पड़ेगा। एक ही चक्कर है इसमें तुम्हारा नोट होने चाहिए खुले, है ना। सौ का डालोगे तो फिर वेट करो, वो पता लगा अंदर मशीन में वो नहीं है, अस्सी रुपये खुले तो मना कर देगा लेने से। हाँ, कहेगा भैया खुले ना मेरे पास, खुले ही दे मुझे बीस। तो आप मान लो तुमने बीस का नोट डाला है, दस दस के दो नोट डाल दिए, तो उसके पास कितना पड़ चला गया अमाउंट, बीस। फिर तुम्हें डालना पड़ेगा, तुम्हें उसे ये थोड़ी पता है कि तुम्हें इसमें से कौन सा लेना है, फिर तुम्हें दबाना पड़ेगा, मान लो A B C, C zero two, तो सी जीरो टू जैसी दबाओगे, सी जीरो थ्री जैसी जैसी दबाओगे, एक लेस टपक जाएगा, नीचे पहुंच जाएगा, नीचे हाथ से निकाल लिया, समझ गए। तो ये वेंडिंग मशीन होती है। दूसरी वेंडिंग मशीन तुम्हें बताऊं जो सबसे बढ़िया है, शायद जिसका तुमने इस्तेमाल किया, उसका नहीं किया ना किया, उसका तुमने इस्तेमाल किया होगा। मदर डेयरी गए हो? गए हो कभी? टोकन वाला लाए हो? ये वाला, ये वाला दूध नहीं लाए? अरे भैया, अरे जीवन खराब कर लिया तुमने अपना। ये वाला टोकन मनी, तो ये देखो यहाँ पे अपना डब्बा रखा, ये यहाँ मदर डेयरी वाले अंकल से बोला, है ना, जिंग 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 मदर डेयरी का मिल, चुटकी बजाते ही दूध फिनिश होने वाला गाना गाया मदर डेयरी वालों का। बीस रुपए दिए, मान लो पचास रुपए लीटर है तो मान लो फिफ्टी रुपीज दिए, वो कॉइन देंगे तुम्हें, कॉइन जैसे वीडियो गेम वाले देते थे बचपन में, है ना। कॉइन तुम ये इसमें डालोगे, इसमें, इसमें कॉइन डालोगे, यहाँ से डर करके दूध गिरने लगेगा, है कि नहीं बात, राइट। तो ये होता था वेंडिंग मशीन। आजकल ये अच्छी, ये पुराने जमाने की है, है ना, हमारे घर के पास है, वहाँ पे ये वैसी वाली लग रही है, आजकल ये वाली भी आने लगी है, डिजाइन वाली, ये वाली भी आने लगी है आजकल, ठीक है। सिक्का डालो दूध मिलेगा, सिक्का डालो दूध मिलेगा। ये देखो, ये होता है, ये ऐसी बिल्कुल सेम आउटलेट है मेरे घर के पास। यहाँ अंकल जी बैठे रहते हैं, यहाँ पे पैसे दो, यहाँ डालो, यहाँ पे अपना बर्तन घर से ले जाना पड़ता है ना, राइट। डोल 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 लेके जाओ अपना, ठीक है, और अपना झूलते झूलते वापस आ जाओ। तो ये तरीका जो होता है, ये पहले ऐड भी आता था आंटी जी का ही नहीं आंटी जी का, है ना, राइट, कि क्वालिटी चेक है, कोई घबराने वाली बात नहीं है, मदर डेयरी पे भरोसा कर सकते हैं, राइट। बच्चे भी निकाल लेते हैं आराम से, सिक्का का इस्तेमाल करके बच्चे भी दूध निकाल लेते हैं। इसका मतलब क्या है, ये वेंडिंग मशीन होती है जो इलेक्ट-, ऑटोमेटिक मैकेनिज्म पे चलती है, जिसमें आपको कॉइन या पैसे डालकर प्रोडक्ट आपको मिलता है। बात समझ में आ गई, याद रहेगा। तो एग्जाम में लिख के आना है, vending machine on airport, metros, है ना, for cold drink chips and Mother Dairy token vending machine is very popular in India. तो मदर डेयरी टोकन सबसे ज़्यादा फेमस है इंडिया में। तो मिल्क, सॉफ्ट ड्रिंक, चॉकलेट, है ना, कई कंट्रीज का इस्तेमाल करती हैं। ये इंडिया में, है ना, एटीएम की तरह काम करता है, जैसे बैंकिंग में काम करता है कि आपने कार्ड डाला, पैसे निकाल लिए, ऐसे आपने पैसे दिए या सिक्का डाला और अपना प्रोडक्ट ले लिया।
ठीक है ना। ज्यादातर ये बहुत ही कम पैसों के चीज, लो प्राइस्ड गुड्स होते हैं और हल्के होते हैं, यानी कि हैवी गुड्स नहीं होते, ठीक है ना। इंस्टॉलेशन कॉस्ट हाई होती है इनकी, ठीक है ना, और आप इसको लौटा नहीं सकते क्योंकि एक बार निकल गया तो भैया फिर निकल गया, फिर वापस नहीं करोगे आप इसे। तो ये था वेंडिंग मशीन, याद रहेगी बात। फिर आती है बात sir main document, internal trade में आप क्या-क्या डॉक्यूमेंट यूज करते हैं, बच्चों वाली बातें हैं। सबसे पहले जो तुम बिल लेते हो, बिल, उसे आप क्या बोलते हो sir? Invoice. Bill, cash memo, इसे इनवॉइस बोला जाता है, जिसके ऊपर सारी चीजें लिखी होती है, इसके ऊपर सारी चीजें लिखी होती हैं, quality, quantity, rate, value, tax, discount etcetera, है ना, राइट। अब जैसे मैंने भैया कुछ साल पहले मोबाइल खरीदा, लेके आऊँ तो पढ़ाने के लिए मैं, ठीक है ना, कुछ साल पहले मोबाइल खरीदा, तो ये क्या आया, ये बिल है। तो इसमें देखो सब चीजें लिखी हैं, लिखी है ना, कहाँ से खरीदा, कितनी क्वांटिटी है, कौन सा मोबाइल खरीदा, कितना उसका प्राइस है, इस पे कितना दिख रहा है, कितना इस पे जीएसटी है, टोटल प्राइस कितना है, है कि नहीं बात, राइट। और ये टैक्स की कैलकुलेशन है और जहाँ से खरीदा ये, ये बिल, ठीक है। अब इसे बिजनेस की भाषा में क्या बोलेंगे, आम आदमी से बिल बोलता है, टेक्निकल आदमी से क्या बोलेगा, इनवॉइस। ये क्या है भैया, इनवॉइस है। क्या मुन्ना मुन्नी, इनवॉइस है, इनवॉइस है, इनवॉइस है। तो ये तो इनवॉइस हो गई सर, हाँ सर इतनी बात समझ में आ गई, इनवॉइस हो गई, ठीक है। अगली बात, अगर ये इनवॉइस है तो सर प्रो फॉर्मा इनवॉइस क्या होती है? प्रो फॉर्मा इनवॉइस वो होती है जो तुम अपना माल बेचने के लिए अपने एजेंट को जो देते हो ताकि उसे डिटेलिंग पता रहे, है ना, उसे बोलते हैं प्रो फॉर्मा इनवॉइस। जैसे कि कंसाइनी को, कंसाइनी इज एन एजेंट, यानी मैंने सामान बेचना है एमपी में, मैंने तुम्हें भेज दिया, मैंने कहा भाई सामान ले जा बेचा, तो तुम मेरे से कमीशन ले लोगे, तुम मेरे एजेंट हो गए। जो मैं तुम्हें क्या दूँगा, पर्चा दूँगा कि देख ये सामान है, इतने रुपए का है, इतनी क्वांटिटी का है, ऐसे बेच के आई हो। तो मैं जो तुम्हें डिटेलिंग दे रहा हूँ उसे इनवॉइस नहीं बोलते, क्या बोलते हैं, proforma invoice. Suppose to sell, agent suppose to sell on behalf of the principal. तो उस इनवॉइस में सिर्फ क्या लिखी होती है, only for his information. His कौन, एजेंट। एजेंट को ही ये जो इंफॉर्मेशन मुझे देनी है वो होता है प्रोफॉर्मा इनवॉइस, ठीक है। डेबिट नोट क्रेडिट नोट बता सकते हो सर? पक्का? क्या बात कर दी, क्योंकि डेबिट नोट क्रेडिट नोट पे पूरी दुनिया कंफ्यूज है, पूरे हिंदुस्तान के बच्चे इस, इसी कॉन्सेप्ट पे कंफ्यूज है। बताओ क्या होता है क्रेडिट नोट? नहीं क्यों दिया था, हिंदी बता दो, लॉजिक क्या है इसका? ये तो मैं समझ गया कि तुमने याद कर लिया होगा सेलर टू बायर, है ना। और दूसरी, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, गुड्स रिटर्न के केस में दो खतरनाक बातें हैं कि क्रेडिट नोट दिया जाता है सेलर टू बायर और वो भी गुड्स रिटर्न के केस में। क्यों दिया था ये, ये पूछना चाह रहा हूँ मैं।
ना ना, क्या अच्छा कुछ भी प्रूफ के लिए क्या
नहीं
है? नहीं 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 नहीं, गुड्स रिटर्न हो गया, चाहे वो बेकार की वजह से हुआ, एक्सपायर की वजह से हुआ, चाहे पसंद नहीं आया, वो नहीं, मैं, मैं कह रहा हूं कि उसके लिए क्रेडिट नोट क्यों दिया जा रहा है? सेलर दे रहा है बायर को, क्यों दे रहा है? और सुनना ध्यान से, है ना, क्योंकि जिंदगी में एक ऐसी चीज है जो तुम्हें बहुत काम आएगी, जीवन के हर पड़ाव पे काम आएगी कि सर क्रेडिट नोट का लोचा क्या है। ठीक है, ध्यान से देखना, इसको समझ के तो डेबिट नोट ऑटोमेटिक समझ जाओगे। अब भैया सेलर है, सेलर, सेलर है गुल्लू, ओ गुल्लू, है ना, इसका ग्राहक है ग्राहक, इसने क्या किया, उधार पे माल बेचा, किसको बेचा? क्रेडिट सेल, उधार पे बेचा बिल्लू को, बिल्लू द बायर, ठीक है, Gullu the seller, Billu the buyer. Billu the buyer को माल पसंद नहीं आया, उसे बहुत गुस्सा है, कह रहा है क्या बेकार चीज, बेकार चीजें बेच रहा है, है कुछ है भी इसमें? सेलर कह रहा है भाई गुस्सा मत कर, तू वापस भेज दे, तो गुस्सा क्यों कर रहा है? अब इसने इसको कहा ठीक है मैं वापस भेज दूंगा सामान। जब सेलर ने स्टेप नंबर वन पे जब सेलर ने माल बेचा होगा तो कसम तुम अकाउंट्स वाले भैया की एंट्री बताओ क्या डाली होगी?
Cash account debit to sales.
कैश में तो बेचा ही नहीं है भाई, क्रेडिट सेल है,
Credit
Credit to debit to sales.
तो क्या एंट्री डाली होगी?
Billu account debit to sales.
Billu debit to sales, ये डाली होगी ना। इसमें शक है क्या? शक है इसमें, है ना? इसका मतलब अकाउंट्स कमजोर है इसकी, है कि नहीं बात? अभी भी सोच रहा है, बाकी वाला तो एग्री कर रहे हैं। तो बिल्लू डेबिट टू सेल्स। अब बिल्लू क्या बन गया? डेटर। बिल्लू क्या बन गया? तो मैं बोलूंगा बिल्लू इज माई, यानी बिल्लू गुल्लू क्या है? डेटर है। अब बिल्लू, बिल्लू द डेटर, जो बिल्लू हमारा डेटर है, उससे मैं बैलेंस शीट में कहां दिखाऊंगा? एसेट साइड में, है ना। एसेट साइड में क्या आएगा मेरा? करंट एसेट्स के अंदर डेटर्स आ जाएंगे। तो बिल्लू मेरे डेटर हो गए। डेटर मतलब जिससे पैसा मिलना है। अकाउंट वाले भैया ने कुछ और अच्छे समझाई होगी ये बात तुम्हें कि जिससे मुझे पैसा मिलना है या जिससे मैं पैसा मांग सकता हूं, भैया पैसा दे दे मुझे, है ना, राइट, जिससे मैं पैसा मांग सकता हूं मेरा डेटर हो गया। अब माल बिकते ही मैंने एंट्री पास कर दी, माल बिकते ही मैंने एंट्री पास कर दी, डेटर खड़े कर दिए और मुझे ये तसल्ली हो गई भैया गुल्लू से, बिल्लू से पैसा आना है। बिल्लू ने गुड्स रिजेक्ट कर दिए, good reject and return, return कर दिए। अब बिल्लू ने जैसे गुड्स रिजेक्ट करे और रिटर्न करे, अब क्या मुझे, अगर मैं सेलर हूं या तुम सेलर हो, क्या हमें बिल्लू से पैसा मिलेगा? बिल्लू से पैसा मिलेगा? क्यों नहीं मिलेगा?
बिल्लू कहेगा अबे जब गुड्स ही ना लिए तो पैसा क्यों दूं, गुड्स क्या कर दिए मैंने, वापस कर दिए। अब अगर गुड्स वापस हो गए तो पैसे तो मिलना नहीं। अब ये बताओ डेटर तो खड़े हैं, डेटर इज स्टिल एग्जिस्ट, यानी डेटर इज ओपन, डेटर तो ओपन है, हिंदुस्तानी और अपनी यूपी की भाषा में बोलते हैं डेटर तो अभी भी खड़े हैं बैलेंस शीट में। अब एक डेटर जो मुझे बैलेंस शीट में चीख चीख के बोल रहा है पैसा आएगा पैसा आएगा, पर मुझे पता जिसने गुड्स रिटर्न कर दिए पैसा कहां से आएगा, तो डेटर को खत्म करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा? अगर डेटर डेबिट होता है और, और उसे मुझे खत्म करना होता है तो क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट करना पड़ेगा ना। डेटर को खत्म करने के लिए करना पड़ता है क्रेडिट, तो मैं उसे क्रेडिट नोट दे दूंगा। क्या दूंगा? मैंने तुझे खत्म कर दिया, खत्म खत्म कर दिया तुझे, होगा क्या कह रहा है मतलब भैया अकाउंट से खत्म कर दिया तुझे, यानी कि मुझे तुझसे पैसे नहीं लेने। जैसे ही गुड्स रिटर्न होंगे, जैसे ही गुड्स रिटर्न होंगे, सेलर, सेलर बायर को क्या भेज देगा? सेलर बायर को क्रेडिट नोट भेज देगा और हिंदी में लिख के भेजेगा, क्योंकि भाई भाई तूने मेरे गुड्स क्या कर दिए, रिटर्न कर दिए, तूने मेरे गुड्स रिटर्न कर दिए। Now I will not demand, I will not demand money from you, अब मैं तुझसे मनी डिमांड नहीं करूंगा। इस बात का सबूत तुझे क्रेडिट नोट दे के दे रहा हूं कि आई एम क्रेडिटिंग यू। पहले मैंने तुझे क्या किया था, पहले मैंने तुझे डेबिट किया था और डेटर बनाया था, अब मैं तुझे क्या कर रहा हूं, तो आई एम क्रेडिटिंग यू, अब मैंने तुझे क्रेडिट कर दिया, खत्म बात। अब तुमने मुझे खुद बोला कि भैया जो डेटर है उसे खत्म करने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, बोलो, क्रेडिट करना पड़ेगा, तो मैंने कर दिया। मैं सेलर था, बिल्लू मेरा बायर था, बिल्लू को मैंने पहले डेटर बनाया था, तुमने ये एंट्री बताई बिल्लू डेबिट टू सेल्स, तो बिल्लू को डेबिट करके मैंने डेटर बना दिया। अब मैं क्या कर रहा हूं, बिल्लू का कर रहा हूं, बिल्लू को क्रेडिट करके उसे अपने खातों में खत्म कर रहा हूं। अब बिल्लू को मैं अपने खाते में खत्म कर रहा हूं क्रेडिट करके, इस बात को बिल्लू को भी बताऊंगा ना कि बिल्लू भाई मैंने तुझे खत्म कर दिया अपने खाते में, तो बिल्लू को क्या भेजूंगा, क्रेडिट नोट। इसलिए यूज होता है क्रेडिट नोट का। जो बात तुमने बोली वो रट के बोल दी भाई, क्या कि sir credit note seller to buyer दिया जाता है, बिल्कुल सही बात है। सेलर ही किसको दे रहा है सर, ये एरो पे ध्यान दो, सेलर ही किसको दे रहा है, बायर को। जब दिया था जब गुड्स रिटर्न करता है कौन, बायर, तो बायर जब गुड्स रिटर्न करेगा, ठीक है, तो सेलर क्या दे देगा उसे, क्रेडिट नोट। लेकिन लॉजिक तो बताओ इसका क्यों, लॉजिक की शुरुआत होती है स्टेप नंबर वन से, इस एंट्री से। तो logic is behind accounting entry. आपने जैसे ही एंट्री डाली बिल्लू डेबिट टू सेल्स, पहली एंट्री आप यही डालोगे, जैसे आपने एंट्री डाली बिल्लू डेबिट टू सेल, बिल्लू को डेबिट करते ही आपने डेटर बना दिया उसको, और डेटर आपके बैलेंस शीट में खड़ा है, और जो डेटर बैलेंस शीट में जिंदा है वो चीख चीख के कह रहा है कि मेरे नाम से पैसे मिलेंगे तुझे, मांग पैसा।
अब डेटर मुझे कह रहा है पैसा मांग, पर डेटर ने तो गुड्स लौटा दिए, तो पैसा मांगू कैसे? तो जब मैं उससे पैसा मांग ही नहीं सकता क्योंकि वो गुड्स लौटा चुका है, तो डेटर को मुझे क्या करना पड़ेगा? खत्म करना पड़ेगा। तुमने बोला सर डेटर को खत्म करने के लिए करना पड़ता है, क्रेडिट करना पड़ता है, तो मैंने डेटर को क्या कर दिया सर? क्रेडिट कर दिया। अब मैंने अपने यहाँ डेटर को क्रेडिट कर दिया तो डेटर को भी तो बताऊँगा तुझे मैंने खत्म कर लिया, तो उसे क्या दे दूँगा? क्योंकि मैंने उसे क्रेडिट किया तो उसे क्रेडिट नोट भेज दिया। अच्छा वो भी तो अपने एंट्री डालेगा, तो वो मुझे क्या देगा? डेबिट नोट। वो मुझे क्या देगा? डेबिट नोट। अच्छा बताओ उसकी बैलेंस शीट में मैं क्या आ रहा हूँ, बिल्लू की बैलेंस शीट में? अब बिल्लू ने क्या कहा होगा? बिल्लू ने एंट्री क्या, बिल्लू की एंट्री बताओ, बायर ने क्या एंट्री डाली होगी?
Purchase account debit to
हाँ तू कैश तो किया नहीं है क्योंकि माल तो उसने उधारी भी परचेज किया है, तो बिल्लू ने पता क्या एंट्री डाली है? बिल्लू ने डाली है परचेज डेबिट टू गुल्लू। ठीक है, परचेज, परचेज डेबिट का मतलब कि उसने माल खरीदा है और अभी गुल्लू को क्रेडिट किया है, तो गुल्लू क्या बन गया? क्रेडिटर, यानी गुल्लू को पैसा देना है, तो गुल्लू को क्या देना है सर? पैसा देना, तो गुल्लू क्या बन गया? क्रेडिटर। अब गुल्लू अगर क्रेडिटर है, गुल-, अब बिल्लू की नजरों से सोचो, गुल्लू अगर क्रेडिटर है, बिल्लू कह रहा है भाई गुल्लू क्रेडिटर है, मेरी बैलेंस शीट चीज चीज कह रही है क्रेडिट, क्रेडिटर मतलब लायबिलिटी, कि मुझे इसको क्या देना है?
पैसा।
पैसा देना है। अब जा एक बार बताओ, जब उसने गुड्स लौटा दिए, जब उसने गुड्स लौटा दिए तो क्या क्रेडिटर को पैसा देना पड़ेगा? है कि नहीं बात? बैलेंस शीट में क्रेडिटर चीख चीख के कह रहा है मुझे पैसा दे, मुझे पैसा दे, मैं कह रहा हूं पैसा क्यों दूं, जब गुड्स दे दिए तो पैसा क्यों दूं, गुड्स भी वापस ले ले, पैसा भी ले ले, पागल हो रहा है क्या? अब गुड्स लौटा दिए, पैसा देना नहीं, तो मुझे बताओ अब जो गुड्स चले गए और क्रेडिटर को पैसा देना नहीं है, तो क्रेडिटर को खत्म करने के लिए क्या करना पड़ता है? डेबिट करना पड़ता है। यानी क्रेडिटर को खत्म करने के लिए उसे डेबिट और डेटर को खत्म करने के लिए उसे क्रेडिट। तो अब मुझे क्रेडिटर को खत्म करना है, अब मुझे क्या करना है? क्रेडिटर को खत्म करना है। अगर मुझे क्रेडिटर को खत्म करना है तो मुझे उसे क्या करना पड़ेगा? डेबिट करना पड़ेगा। और अगर मैं अपने यहां डेबिट कर दूँगा, मैं अपने यहां डेबिट करके उसे खत्म कर लूँगा, तो उसको भी तो बताऊँगा कि भाई मैंने अपने यहां पर क्रेडिटर मिटा दिए, अब मैं तुझे पैसा नहीं दूँगा। तो मैंने तुझे अपने यहां पहले क्रेडिट किया था, मैंने तुझे अपने यहां पहले क्रेडिट किया था और क्रेडिटर बनाया था, अब मैं तुझे क्या कर रहा हूं आस्था, अब मैं तुझे क्या कर रहा हूं? डेबिट कर रहा हूं। तो अब मैंने उसे डेबिट कर दिया है, तो उसे बताने के लिए मुझे उसे क्या भेजना पड़ेगा? डेबिट नोट। क्या भेजना पड़ेगा?
डेबिट नोट
ठीक है, देखो यही बात लिखी है, क्रेडिटर सेलर टू बायर होता है और debit note buyer to seller होता है। यानी कि बताओ गुल्लू बिल्लू को क्या देगा? Credit note. बिल्लू गुल्लू को क्या भेजेगा? Debit note. कब ये दोनों ही लेन देन कब होते हैं? When there is a return of goods, जब गुड्स बेचने के बाद वापस आ जाते हैं डिफेक्ट होने की वजह से या रिजेक्ट होने की वजह से। बात समझ में आई? तो कई बार एग्जाम में ये आ जाता है कि डिफाइन डेबिट नोट और क्रेडिट नोट, तो ये एक्सपेक्टेड है क्योंकि बच्चा इसे ही नहीं समझ पाता और जिंदगी में आगे ट्वेल्थ हो या ट्वेल्थ के बाद कोई भी हो, डेबिट नोट क्रेडिट नोट आपको हर जगह मिलेगा।
और प्रैक्टिकली चलता ही यही है, है ना। मैंने तुमसे सामान खरीदा, ठीक है, तुम मेरे क्या बन गए, क्रेडिटर, मुझे तुम्हें पैसा लौटाना है, पर मैंने तुम्हें सामान लौटा दिया, तो लेकिन अभी भी तुम मेरे कहां पे हो, बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में अभी भी एग्जिस्ट करते हो ना, तो तुम्हें खत्म करने के लिए मैंने क्या किया, डेबिट किया, तो तुम्हें क्या भेज दूंगा। अब सेलर की नजर से देखो, तुमने मुझे सामान बेचा, तुमने मुझे सामान बेचा, तुमने कहा भाई सर आपको सामान बेच दिया है, पैसे आप दे देना अगले महीने, ठीक है, तो तुमने मुझे क्या कर दिया, डेटर बना लिया। डेटर कौन, जिससे पैसा आना है, तुमने मुझे डेटर बनाया, डेटर खड़े हैं बैलेंस शीट में, मैंने माल वापस भेज दिया, मैंने कहा ना चाहिए, बेकार निकला है तो रिजेक्ट, है ना, तो तुम्हारा सामान, मेरा तुम्हें सामान वापस भेज दिया, लेकिन तुमने अपनी बैलेंस शीट में डेटर जिंदा कर रखे हैं। अब तुमने डेटर को जिंदा कर रखा है, यानी मे-, मेरे नाम से डेटर लगा रखा है, अब पैसे तुम्हें मिलेंगे नहीं क्योंकि सामान भेज दिया मैंने तुम्हें। अब मुझे खत्म करने के लिए खातों में क्या करोगे, असली में खत्म नहीं करना मुझे, क्या करोगे, अकाउंट्स में खत्म करने के लिए क्या करोगे, मैं तुम्हारा डेटर था तो मुझे क्रेडिट करोगे, जैसे तुम मुझे वहां पे क्रेडिट करोगे, सर आपको हमने डेब-, डेटर बनाया था, आपको खत्म कर दिया, क्रेडिट कर दिया, तो मुझे क्या भेज देना, जो तुम अपने यहाँ करोगे ना उसकी चिट्ठी मुझे भेज देना बस।
Credit. Credit. Account Credit.
बात समझ में आ गई। एग्जाम में ये लिख के आ जाना, गुल्लू बिल्लू की जगह सेलर और बायर लिखना, फिर सेलर की नजरों से एंट-, एंट्री पे फोकस करना, और एंट्री एग्जाम में बना सकते हो, as per account you have pass the entry, Billu debit to sell, sale, ठीक है। अब क्योंकि बिल्लू बिकम्स द डेटर और गुड्स वापस आ गए, तो मुझे सेल करना पड़ेगा सर, क्रेडिट करना पड़ेगा। इस, अगर मैंने क्रेडिट किया तो मैं उसे क्या दे दूंगा, क्रेडिट नोट। फिर यहां एंट्री पास करना, at the point of view of Billu, entry क्या डाली, परचेज डेबिट टू गुल्लू, गुल्लू क्या बन गया, क्रेडिटर, पैसा लौटाना है, जब गुड्स दे दिए तो पैसा क्यों दूंगा, इसलिए मैं उसे क्या करूंगा, क्रेडिटर को खत्म करने के लिए, क्रेडिटर को खत्म करने के लिए डेबिट करूंगा, तो क्या दे दूंगा सर, डेबिट नोट। इसलिए ये इसे क्रेडिट नोट देगा और बिल्लू इसे
Debit.
डेबिट नोट देगा, समझ गए। तो इसी ट्रांजैक्शन को घर पे कम से कम जाके 3 से 4 बार पढ़ना है, तब तुम्हें समझ में आएगा डेबिट नोट और क्रेडिट नोट का डिफरेंस। समझ गए मुन्ना, तब क्या समझ में आएगा सर, डेबिट नोट और क्रेडिट नोट का डिफरेंस, ठीक है। लॉरी रिसिप्ट कब जाए, कब यूज होगी सर, हाँ जब आपका सामान कैसे जाएगा सर, ट्रक से जाएगा, ठीक है, और उसे ट्रक से जाने को बोलते हैं सर या तो ट्रांसपोर्ट रिसिप्ट या बिल्टी। आम आदमी से क्या बोलता है, बिल्टी। और रेलवे रिसिप्ट क्या होती है, जब आपका सामान किससे जाएगा सर, रेलवे से जाएगा, from one station to another station, ठीक है, राइट।
Railway.
तो आगे कॉन्सेप्ट अगले लेक्चर में पढ़ लेंगे, और अगले लेक्चर में से कुछ क्वेश्चंस भी हम ट्राई कर लेंगे अपने ही नोट्स के, ठीक है। तो बोलो समझ में आ गई बात, ठीक है। खासकर डेबिट नोट क्रेडिट नोट को ढंग से रिवाइज करेंगे।